हेलो दोस्तों, हर श्रृंगार फूल के बारे में आप सभी तो परिचित होंगे ही, लेकिन इसके पत्तों के फ़ायदे के बारे में आप नहीं जानते होंगे। आइए जानते हैं इसके पत्तों को पीने से कितने फ़ायदे हैं। हरसिंगार के पत्तों का काढ़ा पीने से दूर होती है बहुत सारी बीमारियाँ। इसका सेवन किस तरह से किया जाता है, आइए इसे मैं बताती हूँ आज। Harsingar leaf kadha पीने के कितने सारे बेनिफिट्स हैं। हरसिंगार के पत्तों का काढ़ा पीने से आप अस्थमा से लेकर पेट में बनने वाले कीड़े का इलाज तक कर सकते हैं। आइए जानते हैं इनके कुछ फ़ायदों के बारे में विस्तार से। हरसिंगार के फूलों को पारिजात के नाम से भी जाना जाता है। इसके फूलों को इस्तेमाल कई तरह से किया जाता है, लेकिन इसके पत्तियाँ भी स्वास्थ्य के लिहाज से कम नहीं हैं। हरसिंगार के पत्तों का काढ़ा पीने से आपके शरीर को कई तरह के एंटीऑक्सीडेंट गुण प्राप्त होते हैं, जो अर्थराइटिस में होने वाली सूजन और दर्द को कम कर सकते हैं। हरसिंगार के पत्तों से काढ़ा का सेवन करने से अस्थमा की परेशानियों को कम किया जा सकता है। पेट के कीड़ों को भी नष्ट किया जाता है। बच्चों के पेट में अक्सर कीड़े परेशानी होने लगती है। इस स्थिति में बच्चे को हरसिंगार के पत्तों का काढ़ा बनाकर पिलाने से कीड़े नष्ट हो जाते हैं। साथ ही यह आपके पाचन क्रिया को भी अच्छा करता है। आइए जानते हैं हरसिंग आइए जानते हैं हरसिंगार के पत्तों का काढ़ा कैसे तैयार करें। हरसिंगार के पत्तों को धोकर अच्छी तरह से सुखा लें। इसके बाद इन पत्तों को कूट लें। अब दो कप पानी चढ़ाएँ। अब इसमें दो चम्मच कूटी हुई पत्ती डालकर उबालें। पानी जब आधा हो जाए तो इसे छानकर इसमें थोड़ा सा नींबू का रस मिक्स करके पिएँ। बच्चों को अगर देना है तो इसमें थोड़ा शहद मिक्स कर दें। ध्यान रखें कि इस काढ़ा का सेवन खाना खाने के बाद करें। खाने के बीच करीब 30 मिनट से लेकर एक घंटे।